नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम उन क्वेश्चंस को करेंगे जो या तो आपसे प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं या आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। देखो, ज़्यादा बड़े बड़े क्वेश्चंस इन चैप्टर्स में नहीं हैं। ज्योग्राफी में आपके कम ही चैप्टर हैं और कम ही क्वेश्चन हैं। हिस्ट्री की तरह बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन नहीं है, इसमें छोटे क्वेश्चन हैं और मेनली आप फोकस रखना है ncert क्वेश्चंस पर। पूरे पूरे चांसेस आपके कि आपके क्वेश्चन ncert में से ही आएँ, ठीक है। जब भी एग्जामिनर एग्जाम बनाता है ना, तो सबसे पहले ncert को ही उठाता है। तो आप बहुत फोकस किया करो ncert क्वेश्चंस पे। और ncert क्वेश्चंस के अलावा भी मैं आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ, जैसे कि इस वीडियो में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करेंगे। अगर आप इस चैनल पे आ गए हो ना, तो आपको यहाँ पे सब कुछ मिलेगा। आप बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हर वीडियो को लाइक करना और हमें कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी है। तो हमारा ये फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें। अब इसमें आप ये मत देखना कि क्वेश्चन नंबर फाइव लिखा हुआ है यहाँ पे, तो सर फर्स्ट कह रहे हैं। ये अलग अलग जगह से मैंने क्वेश्चन उठाए हैं। इन क्वेश्चंस में आप सीरियल नंबर मत देखना, बस क्वेश्चंस को समझना और उनके आंसर्स को समझना, क्योंकि ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं जो कि अलग अलग जगह से मैंने उठाए हैं। तो इसमें देखो फर्स्ट क्वेश्चन है, भू उपयोग के किन वर्गों में क्षेत्र की कमी हुई है। यानी कि जो भी ज़मीन हम यूज़ करते हैं, हमने चैप्टर में पढ़ी थी ना, अलग अलग टाइप की ज़मीन होती है, किसी पे खेती होती है, कोई बंजर होती है। तो भू उपयोग के आधार पर जो ज़मीन है उनमें से किस ज़मीन में कमी हुई है और कौन सी बड़ी है, ये बताना है हमें। वे चार भू उपयोग संवर्ग जिनमें क्षेत्रीय अनुपात में गिरावट आई है, यानी वो बताना कि जिस जिसमें गिरावट आई है वो कौन कौन से हैं। बंजर भूमि वो कम हुई है भारत में, व्यर्थ भूमि जो ज़मीन वेस्ट पड़ी हुई थी वो भी कम हुई है भारत में, क्योंकि सरकार नई नई पॉलिसीज़ लेकर आती है, हमने ज़मीन को फर्टाइल बनाया है तो हमने बहुत सारी ज़मीन को ठीक किया है। तो दो ज़मीन तो ऐसी हो गई जो कि वेस्ट पड़ी थी, उनको हमने ठीक किया। उसके बाद है कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, यानी कि ऐसी ज़मीन जो खेती के लायक थी पर उस पर खेती नहीं होती थी, उस ज़मीन पर भी हमने खेती की और उस भूमि का भी यूज़ बढ़ गया। उसके बाद है चारागाह तथा तरु फसलों के अंतर्गत क्षेत्र, यानी कि जो ऐसे ही झाड़ियाँ पड़ी हुई थी या घास के मैदान पड़े हुए थे, उस एरिया में भी क्या किया हमने, खेती को किया, इस एरिया में हमारे यहाँ पे बढ़ोतरी हुई है। और लास्ट है नीवल बोया गया क्षेत्र, यानी कि जिस एरिया में फसलें उगती हैं उसको बोलते हैं नीवल बोया गया क्षेत्र, तो उस एरिया में भी हमारे यहाँ पे बढ़ोतरी हुई है। जो भी ज़मीन वेस्ट पड़ी हुई थी जिसका यूज़ नहीं था, उस सारी चीज़ में हमने कमी की है और हमने खेती का जो क्षेत्र था उसको बढ़ाया है। अब इसमें रीज़न देख लो कि ये कमी क्यों हुई है। पहला पॉइंट है, समय के साथ जैसे जैसे कृषि तथा गैर कृषि कार्यों हेतु भूमि पर दबाव बढ़ा, भारत में बंजर भूमि भी कम हुई है, जो ज़मीन वेस्ट पड़ी हुई थी वो भी कम हुई है, चारागाह वाला एरिया जो खाली पड़ा था वो भी कम हुआ है, उसको हमने और चीज़ों में यूज़ किया है, और जो नीवल बोया गया क्षेत्र था वो भी कम हुआ है। ये चीज़ें क्यों हुई हैं? देखो, ख़राब ज़मीन को तो हमने सुधारा है, इस वजह से वो ज़मीन घट गई है, अच्छी बन गई है वो ज़मीन। और खेती वाली ज़मीन क्यों कम हुई है? क्योंकि आजकल इंडस्ट्रीज़ वगैरह बहुत बढ़ रही हैं, शहरीकरण हो रहा है जगह का, तो घर वगैरह बहुत बनते हैं लोगों के। अब देखते हो दिल्ली जैसे शहर में खेती के लिए जगह ही नहीं बची है, तो वो किस वजह से हुआ है? जनसंख्या के बढ़ने से।
तो गैर कृषि कार्यों के बढ़ने से भी ज़मीन घटी है और हमने जो ज़मीन व्यर्थ पड़ी थी उसको ठीक किया है तो वो वाली ज़मीन भी घटी है। जितने भी टाइप लिखी हुई है इन सारी ज़मीन में भारत में कमी आई है। अब कारण देख लो कि क्यों घटी है ज़मीन। पहला पॉइंट है, समय के साथ जैसे जैसे कृषि तथा गैर कृषि कार्यों हेतु भूमि पर दबाव बढ़ा, वैसे वैसे व्यर्थ एवं कृषि योग्य व्यर्थ भूमि में समय अनुसार कमी इसकी साक्षी है। ये कह रहे हैं कि जैसे जैसे हमें ज़मीन की ज़रूरत पड़ती गई, जब खेती के लिए कम जगह बचने लगी तो हमने दूसरी जगह को ठीक किया, व्यर्थ और कृषि योग्य जो भूमि पड़ी थी उसको ठीक करके वहाँ पर खेती करना शुरू किया। दूसरा पॉइंट, निवल बोए गए क्षेत्र में धीमी वृद्धि दर्ज की जा रही है, यानी जो कृषि योग्य ज़मीन थी जहाँ पे खेती होती थी उसमें बहुत स्लो स्लो चेंजेस हो रहे हैं, क्योंकि इंडस्ट्रियल चीज़ें बढ़ रही हैं, जनसंख्या बढ़ रही है, गैर कृषि के काम बढ़ रहे हैं, इस वजह से वहाँ पे भी आजकल क्या देखने को मिल रहा है कि जो खेती वाली ज़मीन थी वो भी थोड़ी थोड़ी कम हो रही है, पर उसकी स्पीड ज़्यादा फास्ट नहीं है, वो स्लो मोशन में चल रही है। निवल बोए गए क्षेत्र में न्यूनता का कारण गैर कृषि में प्रयुक्त भूमि के अनुपात का बढ़ना हो सकता है। सिंपली ये कह रहे हैं कि जो गैर कृषि के काम आजकल खुल गए हैं, यानी सेकेंडरी एक्टिविटीज़ या टर्शरी एक्टिविटीज़ जो चली हैं, उनकी वजह से जो खेती की भूमि है उसमें कमी आई है। थर्ड पॉइंट है, चरागाह भूमि में कमी का कारण कृषि पर बढ़ता दबाव है। कृषि पर दबाव बढ़ने का मतलब ये है कि जनसंख्या ज़्यादा हो गई है, खेती लायक ज़मीन कम हो गई है, तो हम आसपास के और एरिया में खेती करेंगे। यही कह रहे हैं जो पहले चारागाह ज़मीन पड़ी हुई थी उस पर भी लोग खेती करने लगे हैं, क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है और खेती पर उससे दबाव पड़ रहा है, यानी कि अनाज कम पैदा हो रहा है, इसीलिए चारागाह वाली भूमि को भी आजकल हम खेती वाली भूमि में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो इन तीनों टाइप की ज़मीन में कमी आ रही है। पहले टाइप की ज़मीन में कमी आने का मतलब है ज़मीन में सुधार करके कमी करी गई है, क्योंकि ख़राब ज़मीन को हमने यूज़ में लिया है। दूसरे पॉइंट में कह रहे हैं कि थोड़ी-थोड़ी कमी खेती वाली ज़मीन में भी आ रही है, क्योंकि नई-नई चीज़ें बन रही हैं, जैसे कि इंडस्ट्रीज़ का आना, नई टाइप की नौकरियां आना, गाँवों का नगरीकरण होना, इस वजह से भी जो कृषि वाली ज़मीन थी वो कम हो रही है। उसके बाद थर्ड पॉइंट में कह रहे हैं कि कृषि की ज़मीन कम हो रही है, इस वजह से जो चारागाह वाली ज़मीन थी उसको भी खेती में यूज़ कर रहे हैं, चारागाह वाली ज़मीन भी कम हो रही है। ये वो सारे टाइप हैं जो कि भूमि आजकल कम होती जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। शुष्क कृषि तथा आर्द्र कृषि की तीन तीन विशेषताएं बताते हुए अंतर स्पष्ट करो। यानी कि जो सूखे में खेती होती है और जो नमी वाले एरिया में खेती होती है उसके बारे में बताना है। ये सेम क्वेश्चन हमने ncert क्वेश्चंस में कर लिया है, जो इससे पहले वीडियो आई थी उसमें मैंने आपको समझाया था ये, तो इस क्वेश्चन को यहाँ पे नहीं करेंगे हम, same as it is question है। देख लो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपके एग्जाम्स में पूछा गया है, तो ncert क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, वहीं से आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आएंगे। अब देख लो जो इसमें सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है वो देखो आप। पिछले कुछ दशकों में भारत में कृषि सेक्टर में श्रमिकों के अनुपात में उतार की प्रवृत्ति देखी गई है। इस प्रवृत्ति से क्या अभिप्राय है? ये कह रहे हैं कि आजकल हम देख रहे हैं कि खेती में जितने पहले लोग काम करते थे आजकल उतने नहीं करते। इसका क्या रीज़न है? देखो क्या होता है, खेती में ज़्यादा इनकम नहीं है आजकल, लोगों को साल भर काम नहीं मिल पाता, ठीक है, और मेहनत का ज़्यादा काम है और प्रोडक्शन कम निकलता है। तो इस वजह से आजकल लोग पढ़ने लिखने लगे हैं और दूसरे कामों की तरफ भाग रहे हैं। अब आप खुद देखो, पंजाब हरियाणा वाले एरिया में जो खेती करने वाले लोग थे उनके लड़के आजकल अमेरिका कनाडा जैसे देशों में नौकरियाँ ढूंढ रहे हैं। तो खेती के पेशे को छोड़कर वो नौकरी का पेशा अपना रहे हैं। तो उससे क्या हो गया है, कृषि में लगे लोगों का जो रेशो था वो कम होता जा रहा है। यही कह रहे हैं आपसे क्वेश्चन में, ये जो रेशो घट रहा है इसके पीछे रीज़न क्या है। तो देखो अब इसका आंसर, भारतीय कृषि में कुछ दशकों में अल्प बेरोजगारी की प्रवृत्ति दिखाई देती है। यानी कि यहाँ पे भारत में जो खेती करते हैं लोग उनमें अल्प बेरोजगारी दिखती है, यानी कि कुछ समय के लिए उन्हें रोज़गार मिलता है, बाकी समय के लिए वो बेरोज़गार हो जाते हैं। कृषि में कार्यरत लोगों को वर्ष भर कार्य करने के अवसर प्राप्त नहीं होते। जिस समय पर फसल होती है केवल उसी समय पर काम मिलता है। तो ये कह रहे हैं कि पूरे साल भर उन्हें काम नहीं मिल पाता। तो यही मेन रीज़न है जिसकी वजह से लोग जो है कृषि वाले कामों को छोड़कर दूसरे कामों को अपना रहे हैं, क्योंकि खेती के अंदर अल्प बेरोजगारी छिपी होती है, लोगों को पूरे साल भर काम नहीं मिलता। जब तक फसल है तब तक काम है, बाकी वो खेती पर ही डिपेंड बैठे रहते हैं। और इसीलिए आजकल के लोग क्या है दूसरे रोज़गार ढूँढने लगे हैं। तो यही सिंपली आपसे शॉर्ट में क्वेश्चन पूछा गया था, तो आपको शॉर्ट में ही इसका आंसर करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रक्षित सिंचाई कृषि तथा उत्पादक सिंचाई कृषि में अंतर बताओ। बिल्कुल सिंपल वर्ड में आपको समझा रहा हूँ, रक्षित सिंचाई का मतलब क्या है और उत्पादक सिंचाई का मतलब क्या है। सिंपल आप ये समझो कि अगर किसी खेत में बारिश हो रही है, फिर थोड़ी बहुत पानी की ज़रूरत है, तो अगर थोड़े बहुत पानी की ज़रूरत है तो उसे हम बोलते हैं रक्षित सिंचाई, यानी बहुत कम सिंचाई की गई है। और उत्पादक सिंचाई का मतलब है कि वो फसल बारिश के पानी पर डिपेंड नहीं है, पूरे तरीके से सिंचाई पर ही डिपेंड है, यानी कि हमें ज़्यादा सिंचाई करनी पड़ेगी। अब सिंचाई का मतलब तो आप सभी को पता होगा ना, खेत में पानी देना। हम जब ट्यूबवेल्स वगैरह या नहर वगैरह के ज़रिए खेतों तक पानी पहुंचाते हैं तो उसे बोलते हैं सिंचाई, इंग्लिश में इरिगेशन बोलते हैं इसे। सिंचाई दो टाइप की होती है, एक तो ऐसा एरिया होगा जहाँ पे बहुत कम बारिश होती होगी, वहाँ पर फसल सिंचाई की वजह से ज़्यादा होती है। हरियाणा वाले एरिया में भी मेनली जो गन्ना वगैरह उगता है, गेहूँ उगता है, उसमें सिंचाई का बहुत बड़ा रोल है। यहाँ पे अधिकतर ट्यूबवेल से पानी जाता है। और अगर हम इधर बात करें बिहार वाली साइड में, यहाँ पे बारिश ज़्यादा होती है तो यहाँ पे सिंचाई का इतना बड़ा रोल नहीं है, यहाँ पर रक्षित टाइप की सिंचाई होती है। तो समझ गए आप, जहाँ पर ऑलरेडी बारिश होती हो, कम सिंचाई करनी पड़े तो वो सिंचाई कहलाएगी रक्षित सिंचाई। और जहाँ पर पूरी तरीके से खेती सिंचाई पर ही डिपेंड हो वो होती है उत्पादक सिंचाई। तो एक वर्ड में इसका आंसर हो गया, रक्षित का मतलब है खेतों में कम सिंचाई करना और उत्पादक सिंचाई का मतलब है खेतों में ज़्यादा सिंचाई करना। आप सिंपली अपनी लैंग्वेज में भी इसका आंसर लिख सकते हो, बस क्वेश्चन को अच्छे से समझ लेना, फिर आपसे कैसे भी पूछें फिर आप आराम से आंसर लिख सकते हो। अब इसका आंसर देखो, आर्द्रता के प्रमुख उपलब्ध स्रोत के आधार पर कृषि को सिंचित कृषि तथा वर्षा निर्भर कृषि में वर्गीकृत किया जाता है। कहते हैं कि खेती के दो टाइप होते हैं, एक तो सिंचाई वाली खेती यानी कि जब हम खुद पानी देकर खेत में फसल उगाएं, या एक बारिश पर निर्भर खेती। तो दो टाइप की खेती होती है, एक बारिश पर निर्भर, एक सिंचाई पर निर्भर। इस क्वेश्चन में हमसे सिंचाई वाली पूछी है। अब कह रहे हैं सिंचित कृषि में भी सिंचाई के उद्देश्य के आधार पर अंतर पाया जाता है, जैसे रक्षित सिंचाई तथा उत्पादक सिंचाई। अब कह रहे हैं सिंचाई के आधार पर भी दो हिस्से कर सकते हैं हम खेती के, एक रक्षित सिंचाई और एक उत्पादक सिंचाई। रक्षित सिंचाई का मुख्य उद्देश्य आर्द्रता की कमी के कारण फसलों को नष्ट होने से बचाना है, जिसका अभिप्राय यह है कि वर्षा के अतिरिक्त जल की कमी को सिंचाई द्वारा पूरा किया जाता है। इस एक लाइन को समझ लो बस कि वर्षा के अतिरिक्त जल की कमी को, यानी जो बारिश हुई है उसके अलावा जो पानी चाहिए उस कमी को जब पूरा किया जाता है तो उसे बोलते हैं रक्षित सिंचाई, यानी कि कम सिंचाई की गई है। इस प्रकार की सिंचाई का उद्देश्य अधिकतम क्षेत्र को पर्याप्त आर्द्रता उपलब्ध कराना है, यानी कि ज़्यादा एरिया में हमें पानी पहुंचाना था, बारिश होने के बावजूद भी जहां पर पानी नहीं पहुंचा ढंग से, इसमें हमें कम सिंचाई करनी पड़ती है। उसके बाद देखो उत्पादक सिंचाई। उत्पादक सिंचाई का उद्देश्य फसलों को पर्याप्त मात्रा में पानी उपलब्ध कराकर उत्पादकता प्राप्त करना है, यानी कि प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हमें ज़्यादा सिंचाई करनी पड़ती है। यहाँ पे बारिश वगैरह कम है तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सिंचाई की वजह से ही खेती हो सकती है। तो यही कह रहे हैं, सिंपल लैंग्वेज में आप लिख देना कि ज़्यादा पानी देना फसलों में और प्रोडक्शन को बढ़ाना ही क्या है, उत्पादक सिंचाई। उत्पादक सिंचाई में जल निवेश की मात्रा रक्षित सिंचाई की अपेक्षा अधिक होती है। आगे ना वही लाइन अब कि उत्पादक सिंचाई में जल निवेश यानी कि खेतों में ज़्यादा पानी पहुंचाया जाता है अगर हम कंपेयर करें रक्षित सिंचाई से। रक्षित सिंचाई में कम पहुंचाते हैं और उत्पादक सिंचाई में ज़्यादा पहुंचाते हैं। तो यही बात आपको याद रखनी थी बस। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, रबी और खरीफ फसलों में अंतर स्पष्ट करो। देखो मैंने जब आपको चैप्टर पढ़ाया था तो बहुत अच्छे से ट्रिक बनाई थी इसकी एक, तो उस ट्रिक को आप अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। आपको सारी रबी और खरीफ फसलें याद हो जाएंगी, कब बोई जाती हैं, कैसे बोई जाती हैं, कौन सी फसलें होती हैं, सब कुछ आपको याद हो जाएगा। बस आप चैप्टर वाली वीडियो ज़रूर देखना, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, ट्रिक अच्छी लगे तो कमेंट और लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आपके एक एक लाइक और कमेंट की हमारे लिए बहुत वैल्यू है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है हर वीडियो पे लाइक किया करो और कमेंट करके बताया करो कि आपको वीडियो कैसी लगती है। तो इसमें हमें खरीफ और रबी बताने हैं बस। अब देखो वर्षा ऋतु के पश्चात शीतकाल में बोई जाने वाली फसलों को रबी फसलें कहते हैं। मैंने आपको बताया था रबी रबड़ी की ट्रिक बनाई थी ना हमने कि रबड़ी ठंडी होती है तो ठंडी में जो फसलें बोई जाएंगी वो कैसी हो जाएंगी, रबी फसलें हो जाएंगी। अब खरीफ में पहला पॉइंट देखो, वर्षा ऋतु के आरंभ में ग्रीष्म काल में बोई जाने वाली फसलों को खरीफ फसलें कहते हैं। मैंने खरीफ का बताया था कि खारी फसलें यानी कि खारा पानी किसका होता है, बारिश का। तो जो फसलें बारिश के टाइम पे बोई जाएँ वो खरीफ फसलें हो गई। तो ऐसे ऐसे हमने ट्रिक बना रखी है बहुत सारी, तो आप उन ट्रिक्स को ज़रूर देखें, आपको एक एक चीज़ याद हो जाएगी बिल्कुल। दूसरा पॉइंट देखो, रबी में गेहूं, जौ, चना आदि रबी की फसलें हैं। तो मैंने आपको तो इससे भी बहुत ज़्यादा याद करवा रखी हैं, उनको आप सारी को लिख देना।
इसमें देख लो चावल, मक्का, कपास, तिलहन ये खरीफ फसलें हैं। थर्ड पॉइंट देखो, ये फसलें ग्रीष्मकाल में पककर तैयार होती हैं। अब सर्दियों में बोई गई हैं तो गर्मियों में तैयार होंगी, क्योंकि पाँच छः महीने तो लगते हैं फसल को तैयार होने में। अब कह रहे हैं शीतोष्ण जलवायु प्रदेशों में रबी की फसलें महत्वपूर्ण होती हैं, तो जहाँ पर मीडियम ठंड पड़ती है उस एरिया में जो है ये फसलें बहुत मेन होती हैं। इसमें देख लो ये फसलें शीतकाल से पहले पककर तैयार हो जाती हैं। खरीफ की फसलें क्या होता है, नवंबर से पहले ही तैयार हो जाती है, क्योंकि अक्टूबर नवंबर में हम रबी फसलें बोते हैं तो उनसे पहले ही हम खरीफ फसलों को काट लेते हैं। और उष्ण जलवायु वाले प्रदेशों में खरीफ की फसलें बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। हमें मेनली फसल याद रखनी है और इनका मौसम याद रखना है। मैंने आपको चैप्टर में अच्छे से ट्रिक बता रखी है, आप उस ट्रिक को अच्छे से याद कर लेना, आपको मौसम भी याद हो जाएगा और सारी फसलें भी याद हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत में भू संसाधनों का महत्व उन लोगों के लिए और अधिक है जिनकी आजीविका कृषि पर निर्भर है। कोई तीन उपयुक्त तर्क देकर इस कथन की पुष्टि कीजिए। देखो ये सिंपल क्वेश्चन है, कोई पढ़ने वाले रटने वाले क्वेश्चन नहीं है। अगर आपको थोड़ा बहुत भी फसलों के बारे में पता है तो अपने हिसाब से इनके आंसर आप आराम से दे सकते हो, खुद सोचकर आंसर देने वाले क्वेश्चन है ये। तो देखो इसमें फर्स्ट पॉइंट है, द्वितीयक व तृतीयक आर्थिक क्रियाओं की अपेक्षा कृषि पूर्णतः भूमि पर आधारित है। कृषि उत्पादन में भूमि का योगदान अधिक है। इस क्वेश्चन में ये पूछा था सिंपली आपसे कि उन लोगों के लिए खेती बहुत इंपॉर्टेंट है जिनकी लाइफ ही किस पर टिकी हुई है, खेती पर टिकी हुई है। यानी किसानों के लिए बहुत ज़्यादा महत्व है ज़मीन का और खेती का। अब होगा ही, अब जब उनकी लाइफ ही उस पर टिकी हुई है, उनका खाना पीना ही उससे आता है, उनकी रोज़ी रोटी उससे चलती है, तो बिल्कुल ठीक बात है भाई ये कि उनके लिए उनकी इंपॉर्टेंस भी बहुत ज़्यादा है। अब पहले पॉइंट में कह रहे हैं कि कृषि जो है वो मेनली ज़मीन पर डिपेंड होती है। अगर अच्छी भूमि है तो अच्छी खेती होगी, भूमि ख़राब है तो कम खेती होगी, भूमि है ही नहीं तो खेती होएगी नहीं। तो यही कह रहे हैं कि कृषि उत्पादन में जो भूमि है उसका बहुत बड़ा रोल है। पहले पॉइंट में ये बात कही है। दूसरा पॉइंट देखो, भूमि की गुणवत्ता कृषि उत्पादकता को प्रभावित करती है, यानी ज़मीन की जैसी क्वालिटी है वैसे ही वहाँ पे फसल होगी। थर्ड पॉइंट है, ग्रामीण क्षेत्रों में भूस्वामित्व का आर्थिक तथा सामाजिक मूल्य है। अब गांव के एरिया में जो जमींदार लोग होते हैं उनकी कितनी वैल्यू होती है, तो यही कह रहे हैं कि जिसके पास ज़्यादा ज़मीन है उसका आर्थिक महत्व भी होता है और सामाजिक मूल्य भी होता है। तो गांव वाले एरिया में ज़मीन की बहुत वैल्यू है। यही हमसे पूछा था कि ज़मीन उनके लिए क्यों महत्वपूर्ण है जो खेती ज़्यादा करते हैं लोग। तो खेती करते हैं तो ज़मीन पर ही खेती होती है, तो ज़मीन की बहुत वैल्यू है, इकोनॉमिकली भी वैल्यू है यानी पैसे से रिलेटेड चीज़ों के लिए भी, और सामाजिक मूल्य भी है गांव वाले एरिया में। तो जिनके पास ज़मीन है उनकी हैसियत भी ज़्यादा होती है, उनके पास पैसा भी ज़्यादा होता है, उनके पास संसाधन भी ज़्यादा होते हैं, क्योंकि ज़मीन पर क्या टिकी हुई है, खेती टिकी हुई है। खेती से ही पैसा आता है, खेती से ही सब कुछ होता है। ज़मीन की वैल्यू उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा है जो कि खेती पर निर्भर रहते हैं। यही बात आपसे इस क्वेश्चन में पूछी थी। सिंपल आप इसके एग्जाम्पल भी लिख सकते हो बहुत सारे अपने आप ही। आप बता देना कि गाँव में ज़मींदार लोग हैं उनकी बहुत वैल्यू होती है, कई कई खेत होते हैं, तो खुद सोच कर लिखने वाले क्वेश्चन हैं ये। ये क्वेश्चन आपकी कॉमन सेंस चेक करने के लिए पूछे जाते हैं। देख लो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये, तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपके आ सकते हैं। तो जो भी मैं चैप्टर में पढ़ाता हूँ उनको अच्छे से पढ़ो, बस चीज़ों को समझो ज़रूर। अगर आपने समझ ली तो आप अपने आप इनके आंसर लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास को सुनिश्चित करने के लिए जल का मूल्यांकन, सदुपयोग और संरक्षण आवश्यक हो गए हैं। जल संसाधनों के संरक्षण से संबंधित मूल्यों की दृष्टि से व्याख्या कीजिए। यानी सिंपल हमसे ये कह रहे हैं कि पानी को बचाना और उसको ढंग से यूज़ करना आज के लिए बहुत ज़रूरी है, इस बारे में बताओ भाई। ये भी सिंपल जनरल क्वेश्चन है, आपको पानी के बारे में बताना है, उसके महत्व के बारे में बताना है और बताना है कि उसे हमें बचा कर रखना चाहिए। आप अपनी लैंग्वेज में इसका आंसर आराम से लिख देना। आप ये बताना कि हर एक चीज़ में जल की मांग बहुत बढ़ रही है, ठीक है, खेती में भी जल बहुत ज़रूरी है, सिंचाई के लिए भी ज़रूरी है, पीने के लिए भी ज़रूरी है, हर चीज़ के लिए ज़रूरी है। पर आजकल क्या हो रहा है, जल की मांग बढ़ रही है और साफ़ जल मिलना बहुत बड़ी समस्या बनती जा रही है, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है और जल की कमी होती जा रही है। तो हमें जल को बहुत अच्छे से संभाल कर यूज़ करना चाहिए, ज़्यादा वेस्ट नहीं करना चाहिए। यही बातें आपको इसमें बतानी है जो आप बचपन से आज तक पढ़ते आए हो। तो ये जनरल क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। अब देखो, जल की बढ़ती हुई मांग, अति उपयोग तथा प्रदूषण के कारण घटती आपूर्ति के आधार पर सबसे बड़ी चुनौती है। वही कह रहे हैं कि जल की मांग बढ़ रही है, यूज़ बढ़ रहा है, पर उसकी आपूर्ति यानी जो जल उपलब्ध है हमें वो कम होता जा रहा है, तो हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ये। जल का एक बहुत छोटा सा भाग ही मानव उपयोग के लिए उपलब्ध है। ज़मीन पर बहुत सारा पानी है, पर आदमी के यूज़ करने के लिए पानी बहुत कम है। इस दुर्लभ संसाधन के आवंटन और नियंत्रण पर कई विवाद खड़े हो गए हैं। ये दुर्लभ बनता जा रहा है, यानी कि इसकी कमी होती जा रही है, तो इस पर बहुत सारे विवाद हैं। इसलिए जल संसाधनों के संरक्षण तथा प्रबंधन की आवश्यकता है। इसीलिए हमें जल संसाधनों को बचाना चाहिए, उनका संरक्षण करना चाहिए और उनका मैनेजमेंट करना चाहिए। ये हमसे शॉर्ट में पूछा गया था तो शॉर्ट में हमने आंसर दे दिया। अगर आपसे लॉन्ग में पूछा जाए तो आप इसमें सारी बातें बता देना कि हमें जल को क्यों बचाना चाहिए। तो हमने इस चैप्टर के सभी क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं, एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी। यही कुछ क्वेश्चन बन सकते थे आपके एग्जाम्स में, तो आप इनको अच्छे से पढ़ लेना, चैप्टर को अच्छे से समझ लेना, इन्हीं में से आपके क्वेश्चन बनेंगे। मैंने आपको सब कुछ कंप्लीट करा दिया है, बस आपका काम है अब मेहनत करना, सारी चीज़ों को देखना, प्लेलिस्ट में जाओ, वीडियोस को लाइन से देखो और अपनी सारी चीज़ अच्छे से पढ़ते रहो। सिर्फ ज्योग्राफी ही नहीं, आपको यहाँ पे हर एक सब्जेक्ट मिलेगा, हिस्ट्री, पॉलिटिकल, जो भी आप पढ़ना चाहो, आप ऐसे ही प्लेलिस्ट में जाओ, सारी वीडियोस को लाइन से देखो। पर आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे ना तो लाइक करना हर एक वीडियो को और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी।
अगर आपको ज्योग्राफी के हैंड रिटन नोट्स पीडीएफ चाहिए तो हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। आपको सिंपली इस पर ट्वेल्थ ज्योग्राफी नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। आपको नोट्स बहुत ही नॉमिनल प्राइजेस पर मिल जाएंगे। अगर आप अदर सब्जेक्ट्स के भी चाहते हैं तो आपको ट्वेल्थ लिख के आगे वो सब्जेक्ट मेंशन करना है। जैसे आपको हिस्ट्री की चाहिए तो ट्वेल्थ हिस्ट्री नोट्स, पॉलिटिकल की चाहिए तो ट्वेल्थ पॉलिटिकल नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। And other details you will get on WhatsApp. Thank you.
Like share and subscribe. मुझे पता है ये लाइन सुन सुनकर आप लोग बोर हो चुके हो और मैं भी कह कहकर पक चुका हूं, लेकिन आपके एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब से आपको पता है कितने लोगों की रोजी रोटी चलती है। यहाँ पर कैमरामैन है, एडिटर्स और मैं हूं, तो प्लीज़ यार कर दो। एक मिनट के लिए वीडियो को पॉज करें और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। ये मत सोचना कि कोई और करेगा, वो भी ये सोचते हो निकल जाते हैं। तो प्लीज़ अभी कर दीजिए, कर दो प्लीज़।